जब आज हर जगह पठान मूवी की चर्चा हो रही है तो हम लोग कैसे इससे अछूते रह सकते हैं। और चाहे न्यूज़पेपर देख लो या मीडिया का कोई दूसरा माध्यम देख लो, यूट्यूब देख लो, फेसबुक देख लो, हर जगह कहीं ना कहीं उसके कलेक्शन के बारे में आती है कि पहले दिन मूवी ने नए नए कीर्तिमान स्थापित किए। कोई बॉलीवुड मूवी ऐसा काम की है कि पहले दिन में पचपन करोड़, पूरे वर्ल्ड में एक सौ पाँच करोड़, दूसरे दिन पूरे वर्ल्ड और इंडिया मिलाकर एक सौ पच्चीस करोड़, तीसरे दिन एक सौ सोलह करोड़। और अगर इन, इनको मतलब जोड़ दो तो लगभग साढ़े तीन सौ करोड़ लगभग हो रहा है। तो तीन दिन में ऐसा, और जब कलेक्शन किसी मूवी का इतना ज़्यादा हो रहा है तो इससे ज़ाहिर सी बात है कि हमारे आपके विचार करने से ना करने से कुछ नहीं होने वाला है। इसको लोग पसंद कर रहे हैं, लोग रिव्यू दे रहे हैं, तभी इसका कलेक्शन बढ़ रहा है। तो मेरे कहने और ना कहने से कोई मतलब नहीं है। तो जैसे ये मूवी है कि देशभक्ति पर बनी है, अपने देश पर बनी है, जो अपने देश की एजेंसियाँ होती हैं और दूसरे देशों की एजेंसियाँ होती हैं जो काम करती हैं अपने देश में और बाहर, तो उसी पर ये मूवी बना है। और वैसे मूवी में हम लोग एक गाना देखे थे जिसमें दीपिका पादुकोण का गाना था, उसमें तो भी आईएसआई की एजेंट होती है। तो जब इसमें कोई होता है, जैसे भारत का रॉ हो गया, कोई भी जो ये एजेंसियाँ होती हैं, तो इसमें जब एक आदमी मान लो कि इसमें है तो उसको कौन कौन से रोल करने पड़ते हैं ये कोई नहीं जानता। तो जैसे जहाँ उसकी मांग होती है, मतलब समय के हिसाब से जो डिमांड होता है वही करना पड़ता है उस एजेंट को, वैसे ही। तो वो गाना हम लोग देखे, लेकिन बहुत बड़ी फाइटर रहती है, मतलब आईएसआई की एजेंट होती है, बहुत बड़ी फाइटर होती है, बहुत ज़्यादा लड़ाका होती है। पूरे मूवी में उसके एक्शन देखकर मतलब लोग दांतों तले उंगली दबा लेते हैं कि आज तक दीपिका पादुकोण की ऐसी कोई मूवी नहीं देखी। और क्या होता है कि जब ऐसी एजेंसियों में बहुत से देश के लोग जुड़े होते हैं, जब वो दूसरे देश में किसी मतलब मिशन पर होते हैं, जब वो दूसरे देश में पकड़े जाते हैं तो मतलब उस देश वाले मना कर देते हैं कि मैं ऐसे लोगों को नहीं जानता। तो इसी में ऐसा था कि जो विलेन है तो उसकी फैमिली जब दूसरे देश में मिशन में होते हैं या दूसरे लोगों के हाथ में वो लग जाते हैं, पकड़े जाते हैं, तो मतलब जो गवर्नमेंट होती है सीधा मना कर देती है कि मैं इनको नहीं जानती हूँ, ये कौन है। तो क्या होता है उसकी उसकी बीवी बच्चे, उसकी बीवी जो प्रेग्नेंट रहती है वो दूसरे गवर्नमेंट के द्वारा या दूसरे लोगों के द्वारा मारे जाते हैं। फिर उसके अंदर ये चीज़ उत्पन्न हो जाती है कि हाँ, जब मेरा गवर्नमेंट ने साथ नहीं दिया तो वही से फिर वो विलन बन जाता है। और ज़ाहिर सी बात है जब कोई ऐसा जिसको ट्रेनिंग मिली है, जो हर तरीके से खुफिया में काम कर चुका है, तो उसको बहुत बेहतर, तो जितना अच्छा वो मतलब एक सैनिक होता है उतना अच्छे से वो विलन का भी रूप करता है, वैसे ही हर तरीके से स्मार्ट होता है। और तो पूरी मूवी इसी पर बनी है कि, और ऐसा है कि एकदम लोगों को ये दर्शक को बाँध कर रखता है मूवी, बिल्कुल इधर उधर कोई चीज़ नहीं, बाँध कर रखता है। और वैसे अच्छा है, ये नहीं कह सकते हैं, ये मेरे कहने और आपके कहने से नहीं होगा, इसको लोग रिव्यू दे रहे हैं, लोगों के ऊपर जाइए और इस पर जिस तरीके से मूवी को और कहीं ना कहीं ये हम लोग के लिए बहुत गर्व की बात है कि जिसको भारत सरकार बढ़ावा दे रही है। भारत सरकार चाहती है कि जो फिल्मी उद्योग है, भारतीय सिनेमा है, वो अच्छा व्यापार करे या अच्छा काम करे, जिससे उसका देश की जीडीपी में योगदान बढ़िया हो। तो जब कोई मूवी ऐसे मान लो ये साढ़े तीन सौ करोड़, चार सौ, पाँच सौ, छः सौ, सात सौ जो भी करोड़ ये कलेक्शन करेगी जो भी मूवी, तो उसमें क्या है कि हर स्टेट में जो सिनेमा हॉल हैं वहाँ पर मूवियाँ चलती हैं, तो उस स्टेट वालों को उसमें जो सरकार होती, सरकारें होती हैं उनका चालीस से पचास परसेंट तो टैक्स लेती हैं। तो ये अपने देश के लिए भी अच्छा है। और इससे जब सरकार के पास जब पैसा आएगा तो सरकार ज़ाहिर सी बात है जो कल्याणकारी योजनाएँ हैं उसको भी सरकार संचालित करेगा, जो गरीबों के लिए हैं, अपने देश के लोगों के लिए हैं। और जिनके पास पैसा है सिनेमा वो देखने जाते हैं, गरीब तो जो दो वक्त की रोटी में ही लगा रहता है अपना किसी तरीके से व्यवस्था, वो तो जाएगा नहीं। तो हमें लगता है कि ये बहुत अच्छा है कि अपना फिल्मी उद्योग इतना अच्छा काम कर रहा है। और हम लोग को इसे विचार, हम लोग को ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं। भारत सरकार जब प्रमोट कर रही है, भारत सरकार ने सेंसर बोर्ड को बना रखा है और जो भी मूवियाँ बनती हैं पहले सेंसर बोर्ड वहाँ से प्रमाणित करता है, उसको देख जांच परख कर उसको आगे बढ़ाते हैं कि मतलब क्या अपने देश के लिए सही है क्या नहीं सही है। तो वहाँ से पास करके जब आगे बढ़ाते हैं तो हम लोग को टेंशन नहीं, हम लोग के लिए तो एंजॉय के लिए बनी है, हम लोग को तो एंजॉय करना चाहिए, देखो मूवी आराम से। और मतलब ऐसा है कि देशभक्ति पर बनी है, अपने देश पर बनी है, तो अच्छा है कि मतलब लोग देखें, देशभक्ति वाली मूवी है तो देशभक्ति की भावना भी जगे, तो हमें भी अच्छा लगा। और जैसे इस मूवी में एक सीन है कि जब वो ये जो अपना एजेंट होता है शाहरुख खान जो उसमें है, पठान के नाम से होता है, जब ये जाता है रूस में, जब पकड़ा जाता है तो अपना भी एक है जो रा का एजेंट होता है आ, वो टाइगर टाइगर भी तो मतलब काम करता है, ऐसा तो है नहीं कि टाइगर कहीं चला गया है, वो तब से काम कर रहा है छुपे तौर पर, हर देश में उनका अपना काम करते हैं। तो जब ये वहाँ फंस जाता है दूसरा एजेंट तो फिर टाइगर जाता है उसको बचाने के लिए, क्योंकि जब भारत सरकार यहाँ से क्योंकि रहता नहीं है तो फिर पठान वहाँ से संकेतिक कोर्ट में उससे बोल देता है कि हाँ मुझे बचाने के लिए अभी मतलब जो दूसरा एजेंट है वो आ रहा है कहीं छुपे तौर पे, वो भी उसी देश में रहता है, तो उस मिशन पे फिर वो दूसरा जाता है। तो सरकार को भी यहाँ खुशी होती है कि हाँ चलो ठीक है कोई दूसरा एजेंट। तो ऐसे है मूवी जो बहुत अच्छा है। और फिर वही मैं कह रहा हूँ कि मेरे कहने ना कहने से कुछ नहीं, इसमें आप लोग लोगों का रिव्यू देखिए, उससे आप लोग डिसीजन लीजिए कि हाँ कैसा है। तो बस ये कह रहे हैं कि हम लोग के लिए ये खुशी की बात है कि कोई फिल्म भी मतलब बॉलीवुड इतना अच्छा काम कर रहा है। और मैं तो चाहता हूँ कि अपना बॉलीवुड और इससे अच्छी अच्छी मूवियाँ बनाएँ जिसका कलेक्शन बहुत ज़्यादा हो, तो हम लोग के लिए और अच्छा है और ज़्यादा गौरव की बात होगी।
और सरकार भी जब प्रमोट कर रही है, सरकार बढ़ावा दे रही है तो हम लोग कौन होते हैं कि जो मूवियों को कहते हैं कि मतलब बाइकाट। हम लोग को मतलब शायद हम लोग को तो सरकार के ही साथ होना चाहिए। अपने देश की सरकार है, अपने देश के बारे में बेहतर तरीके से सोचते हैं, अपने नागरिकों के बारे में बेहतर तरीके से सोचते हैं तो हमें अपने सरकार का, अपने देश की मूवी का और फिल्मी उद्योग का साथ देना चाहिए और ताकि अपना नेशन और अच्छा बने और जीडीपी में इसका ग्रोथ, जीडीपी के साथ में अपने देश का जो रेवेन्यू है सरकार के पास मतलब सबसे अधिक आए तो वही अच्छा रहेगा और इससे और ज़्यादा से ज़्यादा कल्याणकारी योजनाएँ सरकार चलाएगी, लोगों को, इस गरीबों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। जो आधारभूत मतलब मूलभूत जो मतलब ज़रूरतें हैं लोगों की, नीड्स हैं, बेसिक नीड्स हैं, जब सरकार के पास पैसा आएगा तभी तो पूरी होगी। तो बहुत अच्छा। और अगर जानकारी आप लोग को अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब कर दो। बस इसी के साथ जय हिंद।